आज हम जानेंगे PIL Sensor के वारे में उसका पूरा नाम है Passive Infrared Sensor यानि यह अपने होटल में देखा होगा जब आप रूम या लिफ्ट के बाहर निकलते होगे तब कोरिडर की लाइट आटोमेटिकली ओन हो जाती है जब वहाँ कोई नहीं रहता है तब वो आफ हो जाती है तो यह PIL Sensor का कामाल है PIL Sensor क्या है? PIL Sensor के अंदर एक पाइरो एलेक्रिक सेंसर होता है जो रेडियेशन की हीट को एनरजी के फॉर्म में कनवर्ट करता है जब कि कोई इंसान या जानवर वो सेंसर की रेंज में आता है तो उसे सेंस करता है क्योंकि यूमन बोडी और एनिमल बोडी हीट रिलिस करता है इन आ फॉर्म ओफ इंफ्रारेड रेडियेशन इसका नाम पैसिव क्यों है? क्योंकि यह सेंस करने के एनर्जी यूज नहीं करता है बलकि दूसरों से मिलती हूए एनर्जी को यूज करके काम करता है PIR model में special design cover होता है जिसे फ्रेंसल नेन्स करते है जो इंफ्रारेड रेडियेशन को पायरोएलेक्रिक सेंसर पे फोकस करता है इसमें तिन पिन होती है VCCN Ground जो supply देने के लिए यूज होती है और एक output पिन होती है जो हमें बताएंगे कि sensor ने sense किया कि नहीं और इसमें दो screw होते हैं जिसमें delay time and range चेंज कर सकते हैं अगर आपको कुछ इसके बारे में doubt है तो आप नीचे comment कर सकते हो तो हम उसके बारे में वीडियो बनाएंगे और हम मिलते हैं अगले वीडियो में